अस्सलाम अलेकुम गाइज मैं हुशाद और इस वीडियो में 5.3 स्टार्ट करेंगे लास एक्ससाइज है हमारे चैप्र नमर 5 की और इसमें बहुत सारी डेफिनिशन है मैं लिखवा नहीं सकता आप लोगों को अगर लिखाओं तो बहुत टाइम लग जागा मेरे पास टाइम बड़ा शौट है तो मैं आप लोगो कोशिश करूंगा मैं जितनी डेफिनिशन है वो सब वर्बली बोलूंगा आप लोगो और आप लोगो कोशिश करो के वीडियो और इक्रीजिञग पास क्या अपके पास पश्य क्या आपके पास अब कर दो को सा होता है अच्छा एक चीज जहने में रखो जब भी हम अग्राफ रीड करते हैं लेवट से राइट पर खरेंगे तो को हम कहेंगे increasing function ठीक है आप देखो जैसी में left से right पे देख रहा हूं मैं जैसी भड़ता जा रहा है इसी तरह मेरे function का y भी बढ़ता जा रहा है मतलब function rise होता जा रहा है ठीक है तो यह मेरे पास क्या हो जाएगा increasing function हो जाएगा अगर मैं x को increase करता जाओं अब देखो इसमें x increase होता रहा है नेकिन आप y की value देखो इस point पर आपका y यह होगा इसी तरह इस point पर आपका y यह होगा तो आइसा आपका y degrees हो रहा है आप oke पास जो graph में fall आ रहा है आपके पास तो ऐसा function जिसमें हम घिसमें x value increase होँ और y value degrees हो रही हो तो वो decreasing function होता है और ऑर ऐसा function जिसके अंदर x value increase हो रही हो इसी तरह y value भी किलिदther cycle मसा function rise कर रहा है और यादर function fall कर रहा है तो राइस जब function करेगा और X value increase होगी Y increase होगी तो आपके पास वह होता है increasing function ठीक है आपके पास topic क्या है Maxima और Minima यही आपका 5.3 का topic है और इसी तरह आप सवाल सब्सक्राइब करना है Maxima और Minima अब देखो Maxima क्या होता है अगर आपके पास जैदा Maximum Point है तो उसको Maxima बोलेंगे यह बोलो Maximum Point की Plural जो है आपके पास Maxima इसी तरह जैदा Minimum Point होंगे तो वो क्या हो जाएगे आपके पास Minima हो जाएगे और Maxima और Minima को आप Extreme भी बोलते हो मतलब मतलब होता है आपके पास extreme value यह तो बढ़ी होगी बहुत जिसको Maxima बोलते हैं यह चोटी होगी जिसको Minima बोलते हैं ठीक है तो Maxima Minima को क्रेक्टिवलियम एक्स्ट्रीम भी बोला जाता है ठीक है अब देखो Maxima और Minima के साथ दो होती है एक होता है आपके पास local Maxima या local Minima मैं आपको एक किस बता दूँगा बाकी Minima क्या आप लोकल को हम क्या बोलते है लोकल को हम रेलेटिव भी बोल सकते हैं ठीक है यह आपके पास एक ड्रम होगी रेलेटिव या जहाए तो देखो ड्रम लोकल मैक्सिमा बाद में समझते हैं पहले आप समझेडे या global मैक्सिपा क्या होता है जो प्रीक्षा के पास क्या होता है जो फंक्शन कि सबसे बड़ी वैलियों होती है वह होती है आपके बास Global ग्लोबल मैक्सिमा अब इस function को आप देखो इसमें सबसे बड़ी वैली कुंसी यह वाली है तो यह वाला point आपके पास क्या हो जाएगा ग्लोबल मैक्सिमा या इसे आप बोल दो absolute maxima ठीक है और इसी तरह जो function की सबसे smallest value होगी उसको हम बोलेंगे ग्लोबल मिनिमा या absolute मिनिमा इस function में आपको सबसे minimum value नहीं नज़र आ रही वो negative infinity के पास होगी कहीं नहीं ठीक है यह तो होगे आपके global और absolute की कहानी relative या local maxima क्या होता है आपके पास दोखो local maxima क्या होता है आपके पास कि जैसे यह वाला पॉइंट है आप इसके अलॉंग एक हलका सा interval चूज करना हो यह वाला इंट्रेवल है इस इंट्रेवल में आप देखोगे तो सबसे maximum point कौन सा यह वाला है तो एक particular इंट्रेवल में जो maximum point होगा उसको आप local का होगे और यह जैदा हो सकते हैं जैसे इदर आओ इस वाले में भी यह वाला पॉइंट जो है यह local maxima भी है क्यों एक particular होगी ठीक है और global minimum के होगी सबसे smallest value होगी function की ठीक है तो यह कुछ ट्रम थे आप लोगो बताना ज़रूरी थी ठीक है उसके पार आपके पास कुछ ट्रम्स आती है stationary point इसे तरह आपके पास आता है critical point इसी तरह तीसरा जो आपका वर्ट जो होता है वह तर टर्निंग point तो stationary point turning point और critical point यह तीनों एक ही का नाम है ठीक है अब आप लोगों के लेविल पे difference है इनके दिम्यान नेकि वह बताना ज़रूरी नहीं है आप लोग इसको से में consider करो तो stationary point turning point और critical point यह एक ही चीज़ होती है होता क्या है कि जिस ऐसा point जिस पर आप पे function का derivative 0 हो जाएगा क्या मतलब अब देखो इस वाले point को consider करो अगर इस point पर मैं एक derivative मतलब क्या होता है कि आप tangent line draw करो उसका slope slope of a tangent line अगर इस point पर मैं एक tangent line draw करता हो तो यह tangent line parallel to x-axis होगी तो उसका slope क्या होगा जीरो के बराबर होगा आपको पता है जो दो line parallel होती है उनका slope सेम होता है एक तो इसा point जहां पर function का derivative क्या हो जीरो हो तो उसको आप stationary point भी बोलते हो critical भी बोलते हो और turning point भी बोला जाता है difference है थोड़ा सा नेकिन वह बताना जूरूरी नहीं है आप लोगे लेवल पर तक्रीबल सेम चीज़ है ठीक है तो यह तो होगी कहानी stationary critical turning point की stationary point यह critical turning point यह maximum भी हो सकते है minimum भी हो सकते है क्यों देखो यह maximum local maximum point है इस पर भी आप derivative maximum or minimum किस तरह निकालेंगे ठीक है तो आप लोग सबसे पहले जो स्टेप अच्छा हम जो निकालेंगे वह local maximum local minimum क्यों कितने सवाल में आपके पास एक से ज़्यादा maximum values आ रही होती है तो एक से ज़्यादा maximum value का आप global नहीं बोले जाता ठीक है तो हम नहीं पता उन इसके में से कौन सा पॉइंट ग्लोबल है तो हम क्या बोलेंगे हम local maximum बोलेंगे क्यों क्योंकि जैदा वैदिवारी है मारे पास global maximum या global minimum से एक ही तो में derivative निकालूंगा तो मेरे पास क्या रहे है इसका 2x ब्लस 2 ठीक है सबस्क्राइब क्या करूंगा उसके बाद मैं उस derivative को 0 गेक्वल रख लोगा और x की values निकालूंगा जो मेरे पास x की values आएंगी वो मेरे पास maximum या minimum value होगी क्यों देखो इसकी reason क्या है अगर मैं कहता हूं कि यह वाला point जो है मेरे पास maximum point है ठीक है इसी तरह यह वाला point जो है मेरे पास minimum point है तो अगर मैं इसका derivative निकालूंगा derivative मतलब slope of tangent 9, tangent 9 draw करो यह tangent 9 draw कि अगर इसके मैं slope निकालूंगा क्या आएगा जिरो के बराबर आएगा क्यों कि यह parallel to x-axis है इसी तरह maximum point मैं slope of tangent निकालूंगा क्या आएगा 0 के बराबर आएगा तो जब भी आप maximum या minimum point पे slope of tangent निकालोगे तो वह 0 के बराबर आएगा ठीक है तो जब आपने first derivative मतलब slope of tangent निकाल लिया तो इसको 0 के इकल रख लो क्यों क्यूंकि आपको x की वो values चाहिए जिन पर आपका function maximum या minimum है ठीक है तो यह reason है first derivative को आपने 0 के बराबर रखा जब 0 के बराबर रखो के कोई ना कोई x की value आएगी आपके पास ठीक है इसे ज़र अगर minimum है तब भी क आपके पास x की value आएगी तो आपने इसको first derivative को 0 के equal रखे x की values के लिए solve करना है उसके बाद क्या करना है अच्छा जो भी x की values हैंगी let's say अगर आप इसको 0 रोखोगे 2x plus 2 equal to 0 क्या देगा 2x equal to minus 2 x equal to minus 1 तो यह आपके पास maximum या minimum value या आपको नहीं पता अभी ठीक है इस point क्या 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 तो maximum होगा या minimum होगा आपको अभी नहीं पता वो दूसरे तरीके उसे पता चलेगा ठीक है आप क्या करो इस x की value को function के दाव पूट कर दो y equal to minus 1 का square plus 2 minus 1 plus 2 solve करो तो क्या आएगा आपके पास 1 minus 2 और plus 2 तो y की value क्या आगी 1 तो आपके पास एक stationary point आगया stationary point या तो maximum होगा या minimum होगा coordinate क्या है x minus 1 है और y1 है तो यह आपके पास एक stationary point आगया अब आपको नहीं पता कि maximum है या minimum है find तो कर लिए आपने नेकिन यह नहीं पता यह maximum है किस तरह बता चलेगा उसके लिए हम क्या करेंगे ऊसके लिए हम second derivative test करेंगे वो क्या होता है वो समझ जयते हैं पहले step पढ़ने से पहले देख लेए second derivative test होता गया बदाए विवर्स derivative हमें क्या बताता है slow buffer tangent 9 second derivative हमें क्या बताता है किसी भी function की concavity बताता है concavity का मतलब क्या कि या तो वो concave up है या concave downward है यह हमें बताएगा उपर से गया होगा आप लोगों के मैं समझाता हूँ आप लोगों का ठीक है अब देखो इस function को लेट कर लो यह function increase हो रहे है क्यों जैसे हमारी x की value इंक्रीज होते जा रही है यह दूसर तरीका क्या है इसका अगर आप इस point पर टेंजलन डॉर कर रहे तो इस तरह आ रहे है इस पर डॉर कर रहे तो इस तरह आ रहे है और मैंने आप लोगों को बता है चतिर नमर टू में बता है लैट से राइट पर कोई भी लाइन इंक्रीज हो रहे है तो उसका मतलब है स्लोप पॉजिटिव है तो आपके पास function increase हो रहे है इंक्रीज हो रहा है यह आपका function इंक्रीज हो रहा है पॉजिटिव है इस point पर आपका क्या हो दाएगा function का 0 मतलब derivative 0 उसके बाद आपका function क्या हो रहा है उसके बाद आपका function degrees हो रहा है slope क्या है negative slope क्यों क्यों कि आप इस पॉइंट पे अब जब टेंजलन ड्रॉ करते हो तो लेफ्ट से राइट पे इस इक हो रहा है यह आपको बताएगा second derivative जब आप किसी function का second derivative निकालोगे तो वह हमें क्या बताएगा second derivative का मतलब क्या है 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 यह म or are change ओफ डरीवेटिव मतलब डरीवेटिव है यह आपके बाएज टेरीवेटिव है य बयर डीवाई माई डीक्स इस sweetheart of ड्ैंजरी तो ह्जी और टीप क्क फूजिटिव प्रणी पॉजिता फीर प्रीव हो गया उसके हो गया तो जब आपके पास second derivative negative आ रहा है इसका क्या मतलब आपका function decrease हो रहा है पहले zero था फिर decrease उससे पहले क्या होगा इंक्रीज हो रहा हो तो आपका function increase था zero वह उसके बाद decrease हो गया तो यह आपके पास बन गया क्या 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 होगा वह सबसे maximum पॉइंट जब भी आया मतलब आपका maximum पॉइंट आया था उसके बाद आपका function decrease हो रहा है तो वह पॉइंट क्या होगा maximum होगा जिसका maximum बोल देंगे अगर आपके बास second derivative positive हो है इसका मतलब आपके बास shape कौनसी है इस तरह की minimum point होगा क्यों के इस पॉइंट के बाद आपका function increase और मतलब हो मतलब आपका function decrease हो रहा है तो वह बाला minimum point बाद आपका function increase हो रहा है यही चीज मैंने यहां लिखी है कि कि आप secondary find करो step 3 में अगर आपके पास a,b stationery point है अगर आप second derivative में यह वाला है x coordinate put करोगे stationery point का मतलब minus one put करोगे और वो क्या आए वो greater than zero आए तो आपके पास कॉन के यह बाब मतलब वो minimum point हो का जो मैंने लिख दिया local minimum point है इसी तरह आप stationary point का x coordinate put करोगे second derivative के अंदर और आपके पास second derivative less than zero आ रहा है इसका क्या मतलब है कि a point a,b point जो है वो local maximum है क्यों जब भी secondary less than आए तो मतलब आपके पास shape concave downward होती है और वोला point maximum होता है उसके आपका function degrees हो रहा होता है तो यह पूरी कहानी है इसको हम कहते है second derivative test ठीक है